Hello and welcome to Ask Autoguru. आज है संडे और हर संडे मैं लेकर आता हूं आपके लिए नया Sunday comment box, जहां पर आप ही के द्वारा पूछे गए कुछ चुनिंदा सवालों के मैं देता हूं जवाब। आज भी मैं कुछ चुनिंदा सवाल ही मैंने उठाए हैं, ऐसा इसलिए क्योंकि कई सारी comments आप लोगों के आती है। हर एक कमेंट को पढ़ना, उसके जवाब देना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। कुछ ही सवाल ले पाया हूं जिससे आपको कुछ नया सीखने को मिले। विदाउट वेस्टिंग टाइम शुरू करते हैं, जो कि पहला सवाल है वैभव वीवी, ये पूछते हैं, my question is Hero Splendor full body colour change are legal और नॉट। तो हीरो स्प्लेंडर का पूरा कलर चेंज करने अगर चाहूं तो क्या वो लीगल है या फिर इलीगल है? देखो, इसमें दो पॉसिबिलिटीज है। पहला तो ऐसा है कि आपने अगर जो कलर पहले था, मतलब जैसे टैंक होता है वो ब्लैक होता है, अभी अलग अलग कलर आने लग गए, पहले कुछ स्टैंडर्ड कलर यही आता था कि जो टैंक है वो ब्लैक ब्लैक ही है, पैनल्स ब्लैक रहेगा, फिर अलॉय व्हील्स जो है वो सिल्वर कलर कुछ रहेंगे, तो ऐसा कुछ उसका डिजाइन रहता है। उसी को, यानी पहले जो कलर था उसी को आपने दूसरा कलर लगा के सेम स्टिकर्स चिपकाए तो ये लीगल है, यहां पे आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। लेकिन पूरी तरह से गाड़ी की पहचान ही आपने बदल दी, मतलब मान लो पूरी तरह से आपने हरा लगा दिया या फिर पूरा का पूरा ब्लैक लगा दिया या फिर पूरा का पूरा लाल कर दिया उसको, तो वो इलीगल है। मतलब गाड़ी की अगर पहचान बदल रही है, उसमें ऐसे कुछ मॉडिफिकेशन हो रहे हैं जो कि पहले जैसी नहीं दिख रही है, वो अब अलग ही पूरी नजर आ रही है, तो फिर ये मेरे हिसाब से कहीं ना कहीं लीगल है। नॉट फॉर मेरे हिसाब से, ये आरटीओ रूल के हिसाब से भी कहीं ना कहीं गलत है। तो आप मॉडिफिकेशन करते वक्त जो पहले था वही अगर नया करवाते हो तो फिर आपका चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और ये प्लेस टू प्लेस भी डिपेंड करता है। अगर आप किसी रूरल एरिया में रह रहे हो तो वहां पे तो कोई देखने वाला नहीं है, कोई आने वाला नहीं है, कोई आरटीओ ऑफिसर नहीं आ रहा आपकी गाड़ी चेक करने के लिए, लेकिन कभी पकड़े गए तो फिर दिक्कतें हो सकती है। और सिटी वाले एरिया में आपका अक्सर घूमना होता है, ऑफकोर्स इस ट्रैफिक सिग्नल होते हैं, वहां पे पुलिस वाले भी होते हैं, उन्होंने पकड़ा तो फिर फाइन लग सकता है। आई एम सजेस्टिंग यू, आप अभी जो मैंने थोड़े टाइम पहले बताया, पहले वाला कलर वही अगर रिन्यू कर रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पूरी गाड़ी की पहचान बदल रहे हो, अलग अलग कलर लगा रहे हो, तो फिर वो लीगल है, बट इलीगल है। बढ़ते हैं आगे, अगला जो सवाल है वो है सुप्रभात शाहू, और ये पूछते हैं BS6 bikes और स्कूटी में PUC after one year is necessary और नॉट। हाँ, ये सवाल इंपॉर्टेंट है। देखो, बी एस फोर में भी यही था कि अगर हमने एक साल तक गाड़ी खरीद ली तो एक साल तक पीयूसी की पोल्यूशन अंडर कंट्रोल जो सर्टिफिकेट है उसकी ज़रूरत नहीं लगती थी, नहीं पड़ती थी। लेकिन आज ऐसा है कि आपको एक साल के बाद हाँ वो सर्टिफिकेट लगेगा। एक साल तक गाड़ी नई होती है जिसमें कोई दिक्कत नहीं आती है, पोल्यूशन अंडर कंट्रोल सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन एक साल के बाद इसकी ज़रूरत आपको ज़रूर पड़ेगी, तो आप इसे कैरी करना ना भूलें। इसके बाद अगला जो सवाल है अथर्व क्षत्रिय, ये पूछते हैं सर bike की चेन को डीजल से वॉश करे या नहीं? भाई डीजल आपको पता है कितने रुपए भाव जो है बढ़ गए पेट्रोल और डीजल के। डीजल से कर सकते हैं, पेट्रोल से कर सकते हैं। मेरा सजेशन है आप केरोसिन से करो, रॉकेल, जो कि सस्ता भी आता है और इफेक्टिव भी है। उसके अलावा आप इस मतलब इन तीनों चीज़ों के अलावा आप नॉर्मल भी वॉश कर सकते हो।
आ, किसी लिक्विड वगैरह से, लेकिन उस उतना अच्छा जो है क्लीन नहीं होगा चैन, बाद में फिर वो वापस से हार्ड बन जाएगी, मतलब गाड़ी स्मूथली नहीं चलेगी। पेट्रोल बेस्ट ऑप्शन है, पेट्रोल से हो सकता है, डीजल से भी आ, हो सकता है, लेकिन मैं नहीं कहूँगा आपको मत करना, केरोसिन से करो, इसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली आपको, जो कि इफेक्टिव वे है, सस्ता है और अच्छा है, बढ़िया है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला। आशीष जय जय ये लिखते हैं, chetan जी मेरे पास दो bike है, Apache R T R two hundred four V B S six with riding mode top model, okay, Mumbai city के लिए सिर्फ, एंड एच एफ डीलक्स जो BS6 है वो विलेज उत्तर प्रदेश के लिए। दोनों bike न्यू है, ओनली नाइन मंथ ओल्ड, दोनों के दोनों नौ महीने पहले इन्होंने लिया। ओके, तो क्वेश्चन यहाँ से शुरू होता है, क्या मैं H F deluxe B S six ninety five plus की स्पीड में रन कर सकता हूँ और सेवेंटी फाइव स्पीड में अभी भी चलाता हूँ, कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगा? प्लीज़ सजेस्ट मी, दोनों bike फुल मेंटेन है। आप हंड्रेड सीसी की गाड़ी हो या फिर हंड्रेड एंड टेन सीसी की गाड़ी हो या फिर उससे ऊपर की किसी भी सीसी की गाड़ी हो, हंड्रेड तक चला सकते हो, नाइन्टी नाइन्टी फाइव तक चला सकते हो। गाड़ी की कैपेसिटी उतनी होनी चाहिए, गाड़ी की मतलब उसके इंजन की। अब ये एच एफ डीलक्स का इंजन हाँ जाता है नाइन्टी नाइन्टी फाइव तक जाता है, स्प्लेंडर में भी यही इंजन है जो कि इतने स्पीड में आराम से चला जाता है। तो दिक्कत तो गाड़ी के लिए कोई नहीं है, गाड़ी को आपको टाइम टू टाइम मेंटेन रखना पड़ेगा और हमेशा ही आप इतने स्पीड पे मत भगाया करो, क्योंकि आपने बताया 75 तो आप आराम से चलाते हो। बस मेंटेनेंस जैसे आपने कहा वेल मेंटेन है, तो यही वेल मेंटेन वाली चीज़ें आपको आगे भी बरकरार रखनी है। उसके बाद आप 90 किलोमीटर पर आवर का स्पीड भी अचीव कर सकते हो हाईवेज पे। दिक्कतें आपको स्पीड अचीव करने में नहीं आएगी, दिक्कतें आपको कंट्रोलिंग में आएगी, क्योंकि जो आपकी आरटीआर है वो तो चलो आराम से नाइन्टी नाइन्टी फाइव वो तो उससे ऊपर भी जाती है, लेकिन कंट्रोल भी हो जाएगी। अब ये जो छोटी गाड़ियां हैं इनके टायर्स छोटे होते हैं और कंट्रोलिंग में दिक्कतें आती हैं। मान लो बारिश के दिन है, रास्ते गीले हैं, सड़कें गीली हैं और ऐसे में आप 90 किलोमीटर पर आवर के स्पीड पे चला रहे हो, पैनिक सिचुएशन में ब्रेकिंग लगाने के बाद फिसल सकती है, स्किड हो सकती है और इतने स्पीड में एक्सीडेंट अगर हुआ तो भाई पता नहीं, भगवान ना करे कुछ गलत हो जाए, ऐसा आपके साथ कभी ना हो, मेरी दुआ है भगवान से। तो ऐसा हो सकता है। ये इन सभी चीज़ों का आपको जो है ध्यान रखना पड़ेगा। जहाँ पे आपको कॉन्फिडेंस है, रास्ता अच्छा है, प्लेन हाईवे है, डिस्टर्बेंस नहीं है, बीच में कुत्ते बिल्ली नहीं आ रहे कहीं भी, तो फिर आप भगाओ, आपको कौन बोल रहा है कुछ, तो वो चीज़ है। लेकिन रास्ते खराब है, जहाँ ट्रैफिक लगती रहती है, जहाँ आपको बच्चे बच्चे स्कूल वूल है आसपास में, ऐसी चीज़ें हैं, तो मत चलाना, क्योंकि कंट्रोल कंट्रोलिंग में दिक्कतें आएगी। इतने स्पीड के लिए ये गाड़ियाँ कभी भी नहीं बनी है। ये कम्यूटिंग सेगमेंट की गाड़ी है, कम्यूटर सेगमेंट की गाड़ी है, कम्यूटिंग कम्यूटिंग के लिए, सिटी यूज़ के लिए ज़्यादा ये चलाया जाता है और हाईवे पे साठ, पैंसठ, सत्तर, ज़्यादा से ज़्यादा पचहत्तर तक आप लेके जा सकते हो, लेकिन ये जा सकती है। मेरा कहना है आप 90, 95 प्लस लेके जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। अगला सवाल है गौरव उपाध्याय, ये पूछते हैं, hi, can you please tell me about the mileage of XUV seven hundred diesel and when can I book the diesel seven hundred. Mahindra की ओर से अभी अभी जो लॉन्च हुई है सेवन हंड्रेड, X V seven hundred इसके बारे में इन्होंने पूछा है, इसका milage क्या है डीजल का। देखो milage 11 से 15 के बीच में मिल जाना चाहिए आपको। ये 11 से 15 के बीच में मैंने इसलिए कहा क्योंकि इस तरह की गाड़ियां लगभग इतना milage देती है। और milage का मेरा पॉइंट हमेशा से ही यही रहता है कि आप लोगों की ड्राइविंग स्किल पे ही ये डिपेंड करता है। अगर bike है तो फिर राइडिंग स्किल पे, गाड़ी है फोर व्हीलर है तो ड्राइविंग स्किल पे डिपेंड करता है आप किस तरह से गाड़ी चलाते हो, किस तरह से उसे यूज़ करते हो, तरह तरह की बातें होती है। तो मेरे हिसाब से 11 से 15 के बीच में मिल जाना चाहिए। 15 से ऊपर अगर मिल रहा है तो वेल एंड गुड, लेकिन 11 से नीचे आपको शायद ना मिले, आ, क्योंकि इससे कम शायद ये गाड़ी ना दे। तो ऐसा है, इतने के बीच में मिल जाएगा। जो महिंद्रा ने ऑफिशियली एक जगह पे पोस्ट किया हुआ था, मुझे याद नहीं आ रहा है, ये I think अक्टूबर महीने के 2 या 4 तारीख से जो है आ, मिलना शुरू हो जाएगा आपके नियरेस्ट शोरूम में महिंद्रा के। तो तब से आप इसे बुक कर सकते हो, खरीद सकते हो, जो भी है। तो इसके बारे में और डिटेल्स अगर मिलती है मुझे कब ये मिलना है तो डिस्क्रिप्शन में मैं ब्राइप में लिख दूंगा, आप वीडियो को चेकआउट कर सकते हो तब। तो वो है, तब 2 अक्टूबर से शायद गांधी जयंती के बाद ये गाड़ी आपको मिलना शुरू हो जाएगी। अब यहीं पे ख़त्म करते हैं आज का Sunday comment box. गिने चुने ही सवाल थे, ज़्यादा लंबा वीडियो आजकल हो रहे हैं जिसको शॉर्ट में करना है। अगर आपके भी कुछ सवाल है तो इसी तरह हमें कमेंट में और जेन्युइन सवाल ही कमेंट करें जिसका जवाब मैं दे पाऊँ। अब अगर आप चाहते हो कि आपके car और bike से रिलेटेड सभी तरह के सवालों के जवाब आपको एक ही चैनल पर अवेलेबल हो जाए, ऐसा आपको लगता है, तो ये चैनल सिर्फ आपके लिए है, इसे सब्सक्राइब करना ना भूले। साथ ही अगर अभी भी आपने मुझे इंस्टा, ट्विटर, फेसबुक पर फॉलो नहीं कर रखा है तो वहां पर जाकर आप मुझे फॉलो करके आपकी दुविधाएं पूछ सकते हो, जिनकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। इंस्टा पर पहले फॉलो करना तभी सवाल पूछना, अनफॉलो मतलब जो फॉलो नहीं करेंगे उनका जवाब नहीं मिलेगा, माफ कर देना इस चीज़ के लिए। अब मैं chetan patil लेता हूं आपसे विदा और फिर से मिलता हूं ऐसे ही किसी नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।